Education and crafts ideas user ने पूछा है कि वाटर लेवल सेंसिंग प्रोजेक्ट कैसे बनाते हैं। तो Water Level Sensing प्रोजेक्ट बनाने के लिए हमें एक Water Level Sensor चाहिए। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि एक Water Level Sensor काम कैसे करता है। इस सेंसर में कॉपर की 10 स्ट्रिप्स या ट्रेसर्स लगे होते हैं जो कि कंडक्टर का काम करते हैं और हर ऑल्टरनेट स्ट्रिप जो है एक पावर स्ट्रिप है, एक सेंस स्ट्रिप है और ये सब मिलकर एक वेरिएबल रेजिस्टर की तरह काम करते हैं, जिनका कि रेजिस्टेंस जो है वो वाटर लेवल के हिसाब से बदलता है। अगर पानी का लेवल बहुत कम होता है, इस सेंसर में कंडक्टिविटी जो होती है वो कम होती है और रेजिस्टेंस जो होता है वो ज़्यादा होता है। पर अगर वाटर लेवल ज़्यादा होता है तो कंडक्टिविटी जो है वो बढ़ जाती है और रेजिस्टेंस जो है वो घट जाता है। जैसे जैसे वाटर लेवल बढ़ता है, कंडक्टिविटी इम्प्रूव होती है और रेजिस्टेंस जो है वो डिक्रीज़ होता है। इस कारण इस सेंसर की जो आउटपुट वोल्टेज है वो बदलती है और हम इस आउटपुट वोल्टेज को मेजर करके इन्फर कर सकते हैं कि वाटर लेवल क्या है। फॉर एग्जांपल, अगर हमारी आउटपुट वोल्टेज जो है वो इनपुट वोल्टेज से काफ़ी कम है तो इसका मतलब है कि इस सेंसर में रेजिस्टेंस जो है वो हाई है और हम इन्फर कर सकते हैं कि पानी का लेवल बहुत कम है। वाइसे वर्सा, अगर इनपुट आउटपुट वोल्टेज में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है तो हम इन्फर कर सकते हैं कि सेंसर का रेजिस्टेंस जो है वो बहुत कम है, यानी कि कंडक्टिविटी बेटर है, यानी कि वाटर लेवल जो है वो हायर है। तो ये जो सेंसर है ये अलग-अलग कंपनीज अलग-अलग तरीके से मैन्युफैक्चर करती हैं। जो मेरे पास है वो वाइट कलर का सेंसर है। नॉर्मली ये इस किस्म का रेड कलर का सेंसर ज़्यादा कॉमन है, पर सभी Water Level Sensors एक ही तरीके से काम करते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप पर हम Water Level Sensor का पिन आउट समझते हैं। Water Level Sensor में तीन पिन्स लगी हैं। एक पिन जो है वो ग्राउंड की पिन है, दूसरी पिन जो है वो वीसीसी या वोल्टेज की पिन है और तीसरी पिन जो है वो सिग्नल की पिन है। ये सेंसर एक एनालॉग सेंसर है, इसलिए जब हम इसको microbit से कनेक्ट करेंगे हमारे को एनालॉग इनपुट रीड करनी होगी। नेक्स्ट स्टेप पर हम Water Level Sensor को microbit से कनेक्ट करते हैं और समझते हैं कि ये प्रैक्टिकली कैसे काम करता है।
Water Level Sensor की तीन पिन से मैंने ये तीन जंपर केबल्स अटैच किए हैं, एक ग्राउंड का, एक वोल्टेज का और एक सिग्नल का, और इनको मैं अब अपने microbit से कनेक्ट कर रहा हूँ। तो जो हमारा ग्राउंड का वायर है वो मैं microbit के ग्राउंड से कनेक्ट कर रहा हूँ। जो वीसीसी का वायर है उसको मैं microbit के 3 वोल्ट पिन पे कनेक्ट कर रहा हूँ और जो सिग्नल पिन है इसको मैं पिन नंबर ज़ीरो से कनेक्ट कर रहा हूँ। तो ये हमारा कनेक्शन है। नेक्स्ट स्टेप पर मेक कोड में इसकी प्रोग्रामिंग करना सीखते हैं। मैं मेक कोड में हूँ, मैंने यहाँ एक नया प्रोजेक्ट शुरू किया है। हम ये जानना चाहते हैं कि जब हम वाटर का लेवल इंक्रीज़ करेंगे तो जो हमारा Water Level Sensor है उसकी रीडिंग कैसे बदलेगी। और क्योंकि Water Level Sensor एक एनालॉग सेंसर है तो उसको रीड करने के लिए मैं यहाँ एडवांस में जाके पिन्स में जाके यहाँ से एनालॉग रीड पिन की ये कमांड ला रहा हूँ। और मैं इसको पढ़ने के लिए यहाँ पर बेसिक में जाके शो नंबर ला रहा हूँ। और सबसे पहले स्टेप पर हम केवल ये करना चाहते हैं कि जब हम पानी का लेवल इंक्रीज़ करें तो हमारा जो वाटर सेंसर है जो कि microbit की पिन ज़ीरो पे कनेक्टेड है उसकी रीडिंग कैसे बदलती है। तो मैं ये प्रोग्राम अपने microbit में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। तो ये हमारा सेटअप है। हमारे पास जो तीन केबल आ रहे थे वो एक थ्री वोल्ट पिन से अटैच्ड है microbit की, एक ग्राउंड से, और सिग्नल पिन जो है वो पिन ज़ीरो पर है। और अभी ग्लास में कोई पानी नहीं है, इसलिए हमारे को जो रीडिंग है वो ज़ीरो मिल रही है। और जैसे ही आ, मैंने थोड़ा सा पानी ग्लास में डाला है तो अब जो रीडिंग है वो 243 हमारे को ये रीडिंग मिल रही है। अब जब अराउंड टू थर्ड वाटर भर गया है तो हमारे को जो रीडिंग है वो 446 ये रीडिंग मिल रही है। और अब जो वाटर लेवल है वो सेंसर के ऑलमोस्ट मैक्सिमम पर है, तो हमारे को अब रीडिंग मिल रही है 490। तो मैक्सिमम अराउंड 500 की रीडिंग हमारे को मिलती है। जैसा मैंने समझाया था, जब वाटर लेवल बहुत लो था या बिल्कुल भी पानी नहीं था तो सेंसर का रेजिस्टेंस बहुत हाई था, इसलिए हमारे को जो वोल्टेज आउट थी वो बहुत कम थी और हमारे को अकॉर्डिंगली रीडिंग जो थी वो ज़ीरो मिल रही थी। फिर जैसे जैसे हमने पानी का लेवल बढ़ाया, जो इस सेंसर का रेजिस्टेंस है वो कम होता चला गया और उस हिसाब से रीडिंग जो है वो बढ़ती रही। तो वाटर सेंसर को यूज़ करना is as simple as this. हम केवल एनालॉग वैल्यू रीड करते हैं सेंसर की और हमारे को उससे पता चल जाता है कि वाटर लेवल कितना है।
नेक्स्ट हम एक वाटर लेवल के लिए अलार्म बना सकते हैं कि अगर हमारे वाटर टैंक में पानी बहुत कम है तो एक अलार्म बजेगा और अगर पानी बहुत अपने फुल लेवल पर आ गया है तो एक और अलार्म बजेगा। ये करने के लिए हमारे को एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा। तो मैं एक वेरिएबल बना रहा हूँ डब्लू लेवल, वाटर लेवल, आप इसका कुछ भी नाम दे सकते हो। और मैं कह रहा हूँ कि forever set water level variable to whatever is the reading from the analog pin at pin zero. और फिर हम एक कंडीशनल स्टेटमेंट ला के अपना अलार्म बना सकते हैं। हमने देखा था कि जब आ, हमारा पानी बहुत कम था तो 200 के करीब की रीडिंग थी और जब पानी काफ़ी था, पानी का लेवल काफ़ी था तो हमारी रीडिंग अराउंड 500 थी। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि अगर जो हमारा वाटर लेवल वेरिएबल है जिसमें कि हम एनालॉग पिन की वैल्यू स्टोर कर रहे हैं वो लेस देन 200 है तो हम एक किस्म का अलार्म बजाएंगे। तो मैं यहाँ जाके मे बी सिंपल सा एक नोट जो है वो बार बार प्ले कर रहे हैं और इस इसमें मैं एक छोटी सी पॉज डाल रहा हूँ ताकि जब वो रिपीट हो रही हो टोन तो उनके बीच में थोड़ा गैप हो। फिर हम यहाँ पर एक एल्स if की कमांड ला रहे हैं और हम कह रहे हैं कि एल्स if ये जो वेरिएबल है डब्ल्यू लेवल ये अगर ग्रेटर देन 500 है, यानी कि पानी बहुत भर गया है, तो हम कोई और म्यूज़िक बजा सकते हैं। तो मे बी कोई हम और साउंड प्ले कर रहे हैं, जैसे कि हम सोरिंग ये साउंड कर रहे हैं, play in the until done या इन द बैकग्राउंड भी कर सकते हैं। और मैं ये एल्स कमांड हटा रहा हूँ। इस प्रोग्राम को मैं अपने microbit में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ और जैसा अब आप देख सकते हो कि अभी जो है वाटर लेवल बहुत हाई है, तो हमारे को वो जो सोरिंग साउंड है वो सुनाई दे रही है। और अगर मैं इसको सेंसर को पानी से बाहर निकाल देता हूँ, अब हमारे को जो हमारी सेकंड साउंड थी वो सुनाई दे रही है। कभी-कभी आप गलती होती है क्योंकि सेंसर में पानी लगा होता है, तो आप पानी साफ़ करके देख सकते हो। तो अभी जो हमारे को वो जो मिडिल नोट सी था वो प्ले हो रहा है, यानी कि वाटर लेवल बहुत कम है। और अब जब मैं इसको पानी के अंदर डालता हूँ तो अभी कुछ नहीं हो रहा है क्योंकि जो हमारी रीडिंग है वो somewhere more than 200 and less than 500 की है। पर अगर मैं इसको पूरा अंदर डाल देता हूँ तो अब वाटर लेवल हाई हो गया है, इसलिए हमारे को अब जो सोरिंग साउंड है वो सुनाई दे रही है। यहाँ ध्यान देने वाली बात एक और भी है, जो डिस्टिल्ड वाटर या प्योर वाटर होता है वो अच्छा कंडक्टर नहीं होता। पानी में जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं उनकी वजह से पानी कंडक्टर बनता है। तो ये सेंसर कितना इफ़ेक्टिवली काम करेगा इस बात पे भी डिपेंड करता है कि पानी में किस किस्म के मिनरल्स या आयॉन्स हैं।
आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया और आप Water Level Sensor के प्रोजेक्ट्स बनाना ट्राई करोगे।